हाय फ्रेंड्स, एक बार फिर मैं आप सबके बीच में हूँ और आज हम बात कर रहे हैं आपके साथ Criticism के बारे में। अगर लाइफ में आप कुछ हासिल करना चाहते हैं, अगर आप एक अच्छे business person, teacher, parent, leader बनना चाहते हैं, आपको इस बात को समझना होगा कि हर इंसान आपकी success के साथ खुश नहीं होगा। हर इंसान जो है वो आपकी success को समझ नहीं पाएगा। बहुत अच्छा लगता है ये सुनकर कि हमारी फैमिली, फ्रेंड्स, कोवर्कर्स हमारे साथ मिलकर सेलिब्रेट करें जब हम किसी चीज़ में सक्सेसफुल होते हैं, पर अक्सर ऐसा होता नहीं है। कई लोग आपकी success को हैंडल ही नहीं कर पाते। जैसे जैसे आप ज़िंदगी में आगे बढ़ते जाते हैं, गॉड आपकी लाइफ में फेवर देता है, कोई ना कोई कहीं ना कहीं जेलस ज़रूर होगा। कोई आप में गलतियां ढूंढने लगेगा, कोई आपकी बुराई करने लगेगा। तो don't be surprised अगर कोई रिलेटिव आपको discredit करता है या फिर आपको छोटा दिखाने की कोशिश करता है। आप हर एक को खुश नहीं रख सकते, मैं हर एक को खुश नहीं रख सकती, क्योंकि अगर हम ऐसा करने लगेंगे तो इस चक्कर में हम अपने आप को ही खो देंगे। याद रखिएगा कि आपकी मंजिल बहुत ग्रेट है और आप दूसरों को अपने आप को डिस्ट्रैक्ट नहीं करने दे सकते। उन बातों को पर्सनली मत लें जो भी वो आपके बारे में कहते हैं। वो आपके बारे में जो भी कहते हैं उसमें आपकी नहीं बल्कि उनकी प्रॉब्लम है। आज सब कुछ भुलाकर आगे बढ़िएगा। इस Criticism में भी उन्हें माफ़ कर दीजिएगा और आप अपनी ज़िंदगी में अपने फोकस पर, अपने गोल पर अपनी आंखों को टिकाई रखिएगा। तो फिर इंतज़ार किस बात का? Go and fulfil your dreams. I hope कि आज आपने ज़रूर सीखा होगा कि ज़िंदगी में हमें Criticism मिलेगा और मिलता रहेगा, लेकिन इस Criticism को अपनी लाइफ में एक रुकावट मत बनने दीजिएगा, बल्कि आप अपने फोकस को अगर अपने गोल पर रखेंगे तो ज़िंदगी में ज़रूर सक्सेसफुल होंगे।